नमस्कार विद्याधि मित्रो चेप्टर बे एसिट बेज अनेक्षारना शेशन चार नी अन्दर आपणे जोवानुँछे एसिट अने बेज बच्चे नी प्रक्रियानी पराख आनी समझुती आपता पेला तमने याद पाओ कि प्रथम शेशन नी अन्दर आपणे जोईू कि जयारे आपणे वदारे पर तो खोराक लिए अधवात इखो खोराक लई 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 ये छिए त्यारे आपणा शरीर नी अंदर बढ़त राथाई छे जैने आपणे एसिडिटी कई ये छे आपणे बढ़त रा ओची करवा माटे तमें केवा पदार्थनों उप्योग करशो कि जैथी आपणा बढ़त राजे शे ओची थेई जै तो तमें येनों जवाब आपशो के बेजिक पदार शा माटे बेजिक पदार लेवो जोई है येनी समझूती नों ख्याल पन आपना प्रक्रिया नी अंदर ख्याल आई विजशे इसी वाइ बाद करू तमने क्या प्रक्रिया नी समझूती माटे एक प्रवुती द्वार आपणे समझूती लेए तो तमने वधार सर्वताती ख्याल आउशे जेमा एक कॉनिकल फ्लास्क नी अंदर बे हैमेल जेटलू मंद सोडियम हाइड्रोकसाइड नो द्रावन वितरो अहीं जे एने वहाइच जे कीदू छे ते सोडियम हाइड्रोकसाइड नो अनुसुत्र छे तेने कोस्टिक सोडा तरीके पण ओड़क्वामावेचे आ एने वेज नू द्रावन जेशे ए रंग वीहिं रंग धरावेशे लेके ने कोई रंग धरावतु नथी अन्या तम्हें आकरूतीनी अंदर जो एक कॉनिकल फ्लास्क जेशे एनी अंदर मंद एने वेज नू द्रावन लिदेरुशे प्रश्ना से शे क्या गुलाबी रंग सेन हो छे तो जो तेमा फिनोल थेलीन ना बे टीपा उमेरवा मा आवे छे हवे याद करो प्रथम सेशन नी अंदर एसिट अने बेज नी परक ने आपने प्रयोक्षाले नी अंदर परक करवाना आता तेमा आतू के बेजिक पदार्थ नी अंदर जो फिनोल थेलीन उमेरवा मा आवे तो ते गुलाबी रंग बने छे अले ते रंग परिवर्त न थे ने गुलाबी रंग बनावे छे तो यहां तमें जो इस्ट को छो कि फिनोट थेलीन उमेरता गर ने एने वोएच नू जलीय द्रावण जे छे एक गुला भी बनी जाई छे कारण के एने वोएच क्यो पदार छे बेजिक तेनी अंदर बेजिक गुण धर्मर आयलो छे तेरवची ते द्रावण नी अंदर दिमे दिमे एक एक टीपू मन्द हाइड्रोकलोरिक एसीड नहीं बिजिय आकुरूती नी अंदर तमें जो ओ के तेमा दिमे दिमे मन्द हाइड्रोकलोरिक एसीड नू एक एक टीपू उमेरता जाओ जेती करीने दिमे दिमे तेनो गुलाबी रंग छे ए दूर थाई छे अने छेवटे एकडम दूर थाई ने ते रंग भी हिन बने छे जे तमें बिजी आक्रुतीनी अंदर जोई शको छुँँ तो प्रस्ण नहीं छे क्या अहीं एने वो एज ना द्रावण मा मंद हाइड्रो मेलववा माटे दुरवण ने रंगीन बनावू पड़ा छे अटले फिनोल्थेलीन उमेर्ता तेक गुलावी रंग बनी जाई छे त्यार पशी तमे ज्यारे जेम जेम तेमा HCl उमेर्ता जाशो तेम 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 तेनो रंग जे छे ए आच्छो थतो जाशे आने छेवटे नाबूत थाई जाशे जे साबीती आपे छे क्या आई रंग जेरे नाबूत थाई छे ए साबीती आपे छे के पेला जेरे कॉनिकल फ्लास्क नी अंदर एने वो एच नो जेटलो जथो लिदो तो ने तेटला जथाना प्रमाण नी अंदर तेमा HCl उमेर्वा माजो आवे तो तेमनी वच्चे प्रक्रिया छे इस सम्पून रिते पून थाई छे आने छे वटे तेमा तटस्त द्रावण बने छे आने तटस्त द्रावण बनतू हो वा थी आप्रक्रिया ने तटस्ती करण कई शकाई छे फरिती जो तेमा NaOH ना टीपा जो उमेर्वा मावे तो ते गुलाबी रंग फरिती देखाई छे कारण के जारे NaOH नू द्रावण हतु मानिलो के तेमा 2 ml NaOH छे अने तेनी साथे मंद हाइट्रोक्लोरिक एसिड जे छे एनो पन 2 ml जेटलो जथो कम्पलेट तेनी अंदर दाखल थाई जाई अडले ते प्रक्रिया छे ये पूर्ण थाई छे अने एम कई शकाई के तेमा AC जे होई तेनी AC लिखता पन दूर थाई छे अने बेज जीकतानो प्रमाण AC लिखतानी साप एकसे के उठाई वधी जाई तेथी ते गुलाबी रंग फरीती धारन कर छे आवे आजे प्रक्रिया आपणे जोए प्रवुदी एने एक समीकर्ण द्वारा समझे सोप्रथम तेमनों एक सामन्य समीकर्ण छे के जे एसीड नी साथे बेज नी प्रक्रिया आथवा बेज नी साथे एसीड नी प्रक्रिया थाई तो आपने निपच तेमाथी मत कई मल से मित्रो क्षार औने पाणी समीकरण आपेलू छेईया के मंद हाइड्रोक्लोरिक एसिद अने मंद सोडियम हाइड्रोक्साइड ना जलिय द्रावण वच्चे प्रक्रिया थता तमने सोडियम क्लोराइड अने पाणी मड़ै छे आप्रक्रिया थाई ने तेनी केवी दिते निपत तैयार थाए तेनी एक क्रिया विदित वार आपने समझुती लई है सब्रतम जयरे सोडियम हाइड्रोक्साइड ना जलिय द्रावण नी अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसि harvest उमेरो वाम आवे त्यार बनने सयोझनोनू आई नी करण थाई drie जे तम्हें जोईश शको छवाईएं, क्या हाइड्रोक्लोरिक एसीड जे होई, तेनु आइनी करण थाई ने, H+, अने, C- बियाएनों मुक्त थाई छे, हाइड्रोजन आइन, अने, क्लोराइड आइन, आविज रितना, सोडियम आइड्रोक्साइड ना, जलिया द्रावन्नी अंदर, HCl भडे, तेनु आइनी करण थाई छे, Na+, अने, OH- माईन्ज मा, Na+, अने, OH- माईनी करण था, एटले, तरथ- ज छुटोपढ़े लो, शोडियम आइन, छुटोपढ़े लो, شवड़ेलो, شवडियम आइन जे छे, ते, कलोराइड आइन, साथिस सहिवगार अन्य द् એચી ટુઓ આવે રીતે છે એ સાયો જન્તે આર્થતુઓ એ છે ઉડુઓ આ છે શામણ એ સમીકરણ અને એકદમ સિંપલ લીતે હું તમને બાદ કરું કે તમે જે એસીડ અને બેજ લો છો તેનું આઈની કરણ કરીને તેમાં છે એ બંને આઈનો એક બીજાના ક્રોસ માં જોડી દ્યો જેમકે સોડ્યમ આઈને કલોરાય્ડ આઈને સાથે જોડો અના હાઈડ્રોજન આઈને ઓએને જાથે જોડો આલે નીપજ બ જોડોજન છે ઓકે ત્યાર બાદ ઓકીજ્જેન કેટલા છે અને જમણે બાજુપણ એક છે ઓકે ત્યાર બાદ સોડ્યમ ક બેજ સાથે અત્વા બેજ ની એસિડ સાથે રાસાનીક પ્રક્રિયા થતા ક્ષાર અને પાણી બને તે સલ્ફ્યોરિક એસિડ એસ્ટો એસોફોપોરની અંદર પોટેશમ હઈડોક્રક્સાઇડ ઉમેરવામાં આવે દિમે તેમની વચ્ચે રાસાણીક પ્રક્રિયા થતા નિપચ તમને પ્રાપત થાય છે કેટ્ટુ એસોફોફોર હેવીરીતે એક સમીકરણ માં ઉસમ જાઓ નીજેનું સમીકરણ જાતે સમજવાનું છે જો કે એચ્ટો એસોફોફોફોફોર ના તેમાં બ્યાઈન મળે છે કે પ્લસ અને ઓએચ માઈનસ હવે અઈંથી છૂટો પડેલો ધનાયન તેયાના રૂણ આયન સાથે સયાં જાઈ અટલે બણાવે છે સુત્ર કે ટુ એસો ફો ફોર અને વદે છે એજ પ્લસ અને વો એજ માઈનસ તો ત છે કે વેરીતે તેયાર થાઈ એનો ખ્યાલ તમને આભી જેશે હવે આપડે જોઈએ ધાતુના ઓક્સાઇડ ની એસિલ સા થોડી માત્રા માં કોપર ઓક્સાઇડ નો ભુકોલ કોપર ઓક્સાઇડ એટલે નું અણું સુત્ર થાય મિત્ર સી ય ઓ કોપર ઓક્સાઇડ સી ઓ આ કોપર ઓક્સાઇડ જે છે એ કાળારંગનો પદાર થોઈ છે કેવારંગનો પદાર છે કાળ મે તરો કાચના સળિયા ઓડે અલાવાવાથી તેમાં કોઈ પણ આઉશેસ દરવિય ચોટ તા નથી એટલા માટે કાચનનો જલાવ્ય આપચી તેમાં કોપર ઓક્સાઈડ અને મંદ હાઈટ્રો ક્લારીક એસિડ વજે રાસ્તાનીક શા માટે કોપર ટુ ક્લોરાઇડ કહે તો યાદ કરો ચેપટર એકની અંદર સટાટિંગ માં શરુવાતની અંદર તમને ગિધેલુ કે કેટલાક ધવનાયન જેશે એમાના એકરતા વધુસેન જક્તા ધરાવતા પનાયનો છે જેમકે કોપરના બેશેનો આયનો સીયૂ પ્લસ અને સીયૂ ટૂ પ્લસ જેમાં બેમાં વિજબાર અલગ અલગ છે બંને વચે પ્રક્રિયા થાય અટલે પરિણા મે તેમાં રંગ પરિવરતં થાઈ છે અને તે દ્રાવણનો રંગ બને છે વાદલી લીલો ક્યો રંગ બને છે વાદલી લીલો પાણી લેકે હમણા જાપલે આગળે એક પ્રક્રીયા જોઈ એસિર અને બેજ વચે ની પ્રક્રીયા જેમાં પણ કે મળે છે ક્ષાર અને પાણી હવે એનું રાસાણીક સમિકરણ કે ભઈ એસિડ તરીકે હઈડ્રોક એસિડ તેને કો કે જેમાં એસિડ તરીકે છે સલ્ફ્યુરીક એસિડ અને આ સલ્ફ્યુરીક એસિડ ને છે મેગનેશમ ઓક્સાઈડ ના એસા માટે ધાત્વીયો ઓક્સાઈડ ની એસિડ સાથેની પ્રક્રીયા એબેજ ની એસિડ સાથેની પ્રક્રીયા પ્રશના ઉકેલ તમને અહીયા મળશે કે બેજીક ઓક્સાઈડ કોને કાયા છે અને ધાત્વીયા ઓક્સાઈડ એકેવા ઓક્સાઈડ છે તો એના ઉપર તેપણે વ્યા પી છે કે જે ઓક્સાઈડ પાણી સાથે પ્રક્રિયા કરીને બેજ ઓક્સાઈડ કાહે છે તો આઈહી ધાત્વીયા ઓક્સાઈડ એ બેજિક ઓક્સાઈડ છે કારણ કે તેની પાણી સાથે બેજ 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 બને છે તો તેની પરખ કરવા માટે આપણેલ લીપમસ પત્ર નો પયો કરીએ કાજાઈડ ને પાણી धात्विया ओक्साइड ये क्यवा ओक्साइड छे बेईजिक और जो धात्विया ओक्साइड बेईजिक गुण धरावता ओक्साइड तो तेमनी एसिल साथे प्रक्रिया थाईने क्षार ने पाणी बने छे तेम अज बेईज नी एसिल साथे प्रक्रिया धाईने पन क्षार पाणी बने छे, आथी कई शकाई के धात्विय ओक्साइट नी एसील साथे नी प्रक्रिया ए बेज नी एसील साथे नी प्रक्रिया जेवीज होई छे आप्रक्रिया ने आपड़े एक उधारण द्वारा जोहिए, अहीं हा तमने सोडियम ओक्साइट, धात्विया ओक्साइट तरीके ली दोलो छे, एने टू ओ, एटले कि सोडियम ओक्साइट ने पाणी मान नाखो, अटले तेमाथी नीपज आपने मले छे सोडियम हाइट्रो जेनु शुत्र आइपू छे एने ओएज, प्रक्रिया ने सम्तुलित करवी, यहाँ विजावदान तरीके ली आपड़े कली चूनो, चेप्टर एक नी अंदर आवेलू सम्मिकरण छे, पड़े कली चूनो, अटले के चूनानो भुखको, जेनु राज्यानिक नाम छे केल् अटले, धिमे धिमे थी तेमा वरार छूटी पड़ेश, अटले के फोडेलो चूनो तेयार करेशे, फोडेलो चूनु अटले के चूनानो नितर यू द्रावन, जेनु राज्यानिक नाम छे केल्सियाम हाइड्रोक्साइड, जेनु अनु अनु शुत्र थाई C-O-H-2 आविज रितना, पोटेश्याम ओक्साइड, एटले के के चूओ, पोटेश्याम ओक्साइड ने पाणी मा दाखल करो, अले निपज बने छे पोटेश्याम हाइड्रोक्साइड, नितरो समीकरन जाते सम्तू लीद करवा, आसी वाई ना बिजाक केटलाग, धातूना ओक्साइड छे, के जे बेजिक गुणतर मदर आवेशे, जेम आवेशे, मेगनेश्याम ओक्साइड, Mg-O, बेरियम ओक्साइड, Ba-O, सोडियम ओक्साइड, एने 2-O, पोटेश्याम ओक्साइड, K2-O, अने केलिस्याम ओक्साइ ओक्साइड नी एसीड साथे प्रक्रिया, एवीज रिते बिजो टोपिक छे, अधात्विय ओक्साइड नी बेज साथे प्रक्रिया, तेमा पन केटलाग प्रस्णों छे, जेमा प्रस्णों छे के बई, एसीडिक ओक्साइड कौने के वेशे, अने अधात्विय ओक्साइड एक केवा प्रकारना ओक्साइड छे उदारनापी ने समझाओ जे ओक्साइड पाणी साथे प्रक्रिया करीने एसीड बनावता होई अने ते ओक्साइड ने एसीडिक ओक्साइड कहे छे जे ओक्साइड पाणी साथे प्रक्रिया करीने सुबनावता होई एसील बनावता हुए तो तेमने ओ एसीलिक ओक्साइड कहे छे अने कया ओक्साइड एसीलिक ओक्साइड छे तो एमा आवशे के भई धात्विया ओक्साइड एकेवा ओक्साइड छे एसीलिक कारण के तेने पाणी मां दाखल करता थो तेनी पाणी साथे प्रक्रिया थता ते एसीड बनावे छे तो आम कई शकाई के जे धातुना ओक्साइड लेके धात्वीय ओक्साइड ने पाणी मां नाखो तो बेज बने छे एवीज रितना अधात्वीय ओक्साइड जे छे एने पाणी साथे प्रक्रिया कराओ तो सुबने छे एसी अटला कई शकाई के धात्वीय ओक्साइड ए बेजिक ओक्साइड छे जरे अधात्वीय ओक्साइड एकेवा ओक्साइड छे एसी लिक आना उपर थिम तम नेक उदार नापू के परियावरन नी अंदर जे अधातिवी ये ओकसाइड शे एमाथी एसीर के विजी ते तयार थाई छे तमने ख्याल शे के चेप्टर चवुद नी अंदर अश्मी बड़तन ना गेर फाइदा हवे मोटा मोटा उध्योगों नी अंदर थी जे नकामा वायू स्वरूपे कार्बन डायोकसाइड उत्पन्थाई शे एविजरी ते वाहनूना धुमाडामा छे इस सल्फर डायोकसाइड वायू उत्पन्थाई शे आब बन्दने वायू जे शे एव वातावरण नी अंदर बड़े शे और वातावरण नी अंदर भेडा पसी तमने ख्याल छे के ज्यारे वर्साद पड़े त्यारे वर्साद ना पाणे नी अंदर आ वायू ओ बिंजाई शे औने बिंजाई ने तेमाथी एसीड बनावे श यतला माटे कई शकाई के ुमासानी रूतुनों पेलो वस्चा तेटलेके एसीड वर्षा तेमाथी शामाटे एसीड वर्षा वे शे तो तेनु कारण पण प्रक्रिया छे जैमा आपड़े लहिए के बाई गाइ इससी अध प्रायोक्साइड एसोथ्री सलफ़ ट्रायोक्साइड जारे पानी मा ओगले त्यारे तेमादी सलफियूरिक एसील बने छे कभ्यो एसील बने छे मितरो सलफियूरिक एसील एवेज रितन आपड़े बिजो उदान लेए के बाई रिफाइनेरीनी अंदर थी उतपन्थ तो कार्बन डायोक्साइड कार्बन डायोकसाइड वायू जे ए पाणी मां भळे अजने पाणी साथे प्रक्रिया करे तो तेमाथी कार्बोनी केसीर तेयार थाई छे H2CO3 आविज रितना वाहनों ना धुमाडा मां थी उत्पन थतो सल्फर डायोकसाइड SO2 सल्फर डायोकसाइड ये पाणी साथे प्रक्रिया करे तो तेमाथी उत्पन थाई छे सल्फियूरस एसीड H2SO3 हाम विजा किटला अपने अधात्विया ओकसाइड आपेला छे सल्फर डायोकसाइड SO2 पछी डाय क्लोरीन डाय क्लोरीन हेक्जोकसाइड Дाय क्लोरीन हेक्जोकसाइड डाय नाइट्रोजन पेन्टोकसाइड सल्फर ट्रयोकसाइड आने कार्बन डायोकसाइड हवे आपने चोईए कि बेज नी अधात्व ओकसाइड साथे नी प्रक्रिया येने अपने उधान द्वारा समजिए बेज नी अ धातु ओक्साइड लेके अ धातु विया ओक्साइड साथे नी प्रक्रिया थी क्षारा ने पाणी बने छे बेज नी अ धातु ना ओक्साइड साथे नी प्रक्रिया थी कारण के अ धातु ना ओक्साइड शे अधिक गूंध धर्यावता ओक्साइड ए बेज साथे प्रक्रिया करे तो निपजकई आपेशे आपने क्षार अने पाणी अईयाक सामन ये समीकरण थी आपने समझावेशे के कोई पन बेज नी अधातुना ओक्साइड साथे जारे प्रक्रिया थाए त्यारे तेमा थी क्षार अने पाणी बनेशे जेमा आपने एक उदारन जो येके पैस सोडियम हाईड्रोक्साइड सोडियम हाईड्रोक्साइड नी कार्बन डायोक्साइड साथे लेके सोडियम हाईड्रोक्साइड ना द्रावन माथी कार्बन डायोक्साइड वायू पसार करवामा आवे तो तेमाथी आपने निपज मलेशे सोडियम कार्बोनेट जनुआ अनुशुत्र छे Na2CO3 सोडियम कार्बोनेट अने साथे पाणी मुक्त थाई छे हावीज रिते एमोनियम हाइड्रोकसाइड NH4OH एमोनियम हाइड्रोकसाइड ना द्रावन माथी नाइट्रोजन डायोकसाइड वायू पसार करवा मावे तो तेमाथी आपने निपज मलेशे एमोनियम नाइट्रेट लेके NH4NO3 एमोनियम नाइट्रेट अने पाणी पन उदपन करेशे आम बेजनी अधातुना ओक्साइड साथेनी प्रक्रियाथी क्षारने पाणीन बने छे